हाय, अगर मैं आज आपसे एक बात बोलूं, इस पेन को बेच के दिखाइए, यानी कि sell me this pen, तो सबसे पहले आपके माइंड में क्या आता है? इस पेन की क्वालिटी, इसके फीचर्स, इसका कलर या ब्रांड। आफ्टर ऑल ये आम दिखने वाले अन्य पेन की तरह ही है और ये भी लिख सकता है, जो कि इसका बेसिक फंक्शन है। लेकिन इसको क्या चीज़ अलग बनाती है जिससे अगर मैं आपको बोलूँ इस पेन को मुझे लेट्स से 500 रुपीज़ में सेल करके दिखाइए तो आप कर पाएंगे? क्या आपको लगता है आप कर सकते हैं? आइए चेक करते हैं। Hello everyone, my name is Surendra Kaushal and welcome back to your own channel Breaking Codes, जहाँ पे आज हम सीखने वाले हैं सेल्स की एक बहुत ही important skill, sell me this pen. Not only this pen but after watching this video यकीन मानिए आप किसी को कुछ भी बेच सकते हैं। जी हाँ, इस स्किल को सीखने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस चैनल को अपना सपोर्ट दिखाएं, क्योंकि ये चैनल नया है और इसको ग्रो करने के लिए आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन यानी कि नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करें ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और मीनिंगफुल वीडियो आपको टाइमली मिल सके, और इस वीडियो को थम्स अप दीजिए। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़े, आइए बेसिक से जानते हैं कि सेलिंग होता क्या है। किसी भी वस्तु या किसी भी सर्विस को जब आप किसी दूसरे व्यक्ति को देते हैं और उसके बदले वो आपको कुछ कीमत अदा करता है, उसको सेलिंग कहते हैं। न्यूज़पेपर से लेके सब्जी तक, घर से लेके कार तक, सुई से लेके जहाज तक, किसी भी वस्तु या किसी भी सर्विस को जब आप किसी दूसरे व्यक्ति को देते हैं और उसके बदले वो आपको कोई कीमत अदा करता है, इसको सेलिंग कहते हैं। और ये हमारा बेसिक फर्स्ट लेसन है। सेलिंग करने का सबसे पहला सिद्धांत है अपने कस्टमर को आइडेंटिफाई करना, यानी कि अपने Ideal Customer Profile को क्रिएट करना। इसको करने के बहुत सारे तरीके और टेम्पलेट हो सकते हैं, लेकिन आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में ऐसे समझिए कि यदि आप अपने इस पेन को, जिसको आप पाँच सौ रुपये में बेचना चाहते हैं और आप इसे मार्केट में लेके जाते हैं, तो आप किसी स्टूडेंट को बेचने की बजाय जिसकी अर्निंग अभी नहीं है, आप कोई ऐसे कस्टमर को ढूंढेंगे जो इसकी कीमत अदा कर सकता है और जिसको इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। इसी तरह से आप अपने Ideal Customer Profile को क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, Ideal Customer Profile बनाते वक्त आपके माइंड में दो क्वेश्चन आने चाहिए, और जो पहला क्वेश्चन है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है हु इज दिस फॉर, यानी कि जो प्रोडक्ट या सर्विस आप सेल करना चाहते हैं ये किस कस्टमर के लिए है। इस एग्जाम्पल में हमारे पास जो पेन है, ये एक पेन एक हाई एंड पेन है, यानी कि इस पेन की कीमत पाँच सौ रुपये के आसपास है। और इस तरह का पेन अगर आप मार्केट में सेल करना चाहते हैं तो आपके माइंड में कोई Ideal Customer Profile होनी चाहिए। मान लीजिए मैं ये पेन एक ऐसे कस्टमर को सेल करना चाहता हूँ जो कि एक यंग प्रोफेशनल है और corporate में काम करता है और जिसका अधिकतर लेन देन हाई एंड कस्टमर्स के साथ होता है। तो मेरा Ideal Customer Profile एक ऐसा प्रोफेशनल कंज्यूमर होना चाहिए जो कि कॉरपोरेट सेक्टर में काम करता हो, यंग हो, कॉन्फिडेंट हो और जिसको डे टू डे बेसिस में हाई एंड कस्टमर से मिलना होता हो। दोस्तों, आपके माइंड में ये क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा कि पेन तो आखिर पेन ही है और एक बेसिक पेन की तरह इसका जो बेसिक फंक्शन है वो है राइटिंग, यानी कि लिखना, और इसके लिए कोई पाँच सौ रुपये या उससे अधिक कीमत क्यों देना चाहेगा। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। दोस्तों, घड़ियों में या फिर बैग्स में बहुत सारे ब्रांड्स हैं like Titan, Sonata as well as Rolex. इन सारे ब्रांड्स के अपने अपने वैल्यूएबल कस्टमर बेस हैं और वो उनके हिसाब से ही प्रोडक्ट बनाते हैं। अगर हम बात करें हाई एंड वॉचेस की जो कि रोलेक्स ब्रांड क्रिएट करती है, या फिर हाई एंड बैग्स की जो कि गुची या अरमानी जैसे ब्रांड क्रिएट करते हैं, तो इनका कंज्यूमर बेस अलग है कंपेयर टू मासेस। और ये जो हाई एंड कस्टमर्स होते हैं जो इन बैग्स की या इन वॉचेस की कीमत देने के लिए रेडी हैं, वो इतनी कीमत क्यों देना चाहते हैं? क्योंकि वो अपना एक स्टेटस बिल्ड करना चाहते हैं, एक कॉन्फिडेंस क्रिएट करना चाहते हैं, और जब वो किसी हाई एंड मीटिंग में या हाई एंड पार्टी में जाए तो उनका इंप्रेशन क्रिएट हो सके। That is the only reason कि ये लोग इतनी हाई वैल्यू देने को भी रेडी होते हैं एक वॉच या फिर एक बैग के बदले। अब जानते हैं उन तीन एस्पेक्ट्स के बारे में जिससे हमारा सेलिंग का फ्रेमवर्क क्रिएट होता है। Understanding your customer emotion. दोस्तों, हम ये सोचते हैं कि कस्टमर कोई प्रोडक्ट लेता है तो अपनी नीड के बेस पे लेता है, बट कहीं ना कहीं वो नीड उसके इमोशन से भी जुड़ी होती है और आगे हम इसे एक अच्छे एग्जाम्पल से समझेंगे। सेकेंड एस्पेक्ट जो है वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग। आप कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी सर्विस एग्जाम्पल के ले सकते हैं, जब उसे हम मार्केट में लॉन्च करते हैं उसका फोरमोस्ट पर्पस होता है आपके कस्टमर की प्रॉब्लम को दूर करना, चाहे वो वॉच हो, चाहे कार या घर। इन सबको अगर आप रूट कॉज में जाके समझे तो ये कस्टमर की किसी ना किसी प्रॉब्लम को किसी ना किसी तरीके से सॉल्व करती है, और यही हमारे फ्रेमवर्क का सेकंड सिद्धांत है। थर्ड है customers want to listen to story because they buy based on story. जी हाँ, stories make a big impression. तो अपने कस्टमर के इमोशंस और उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के साथ साथ आपको अपनी कस्टमर के लिए कोई अच्छी सी स्टोरी भी माइंड में रखनी पड़ेगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं why somebody will buy this pen which is expensive as rupees five hundred और मोर। जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया कि ये पेन हो सकता है एक ऐसे कंज्यूमर बेस के लिए बनाया जा रहा हो जो कि हाई एंड कस्टमर से डे टू डे बेसिस पे डील करता है और जो कि यंग है, डायनामिक है, कुछ प्रूव करना चाहता है एंड कॉन्फिडेंट है। दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में जब आप अपने कंज्यूमर से मिलें तो कोशिश करिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उनसे क्वेश्चंस में लगाएं, ना ही कि पेन के फीचर बताने के बारे में। आप उनसे जानिए कि what is the most important thing in their life. For example, इस केस में अगर मैं कंज्यूमर से पूछता हूँ कि सर आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, हो सकता है उनका जवाब हो कि मेरा करियर, करियर में सक्सेस मेरा इंपॉर्टेंट गोल है।
अब आप अपनी प्रोडक्ट या सर्विस को इसके साथ लिंक कर सकते हैं कि सर आप ये बता सकते हैं कि जो पेन आप यूज़ करते हैं on day to day basis उनसे आप किस तरह के काम करते हैं। हो सकता है उनका जवाब ये हो कि उनको डे टू डे बेसिस पे अपने हाई एंड कस्टमर के साथ मीटिंग करनी होती हो, जहाँ पे उनको अपना पेन यूज़ करना हो to sign contracts and forms. इस तरह की सिचुएशन में जब आप किसी हाई एंड कस्टमर से मिलते हैं और अभी आप अपने इंडस्ट्री में नए हैं और अपने आप को प्रूव करना चाहते हैं, तो आप यकीन मानिए चाहेंगे कि एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट हो। ऐसी सिचुएशन में फ्रेंड, अगर आप एक चीप पेन पिक आउट करते हैं साइन करने के लिए, जो कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है आपके करियर का, हो सकता है आपकी करियर स्टोरी यहाँ से चेंज हो जाए। वहाँ पे आप एक ऐसे पेन को यूज़ करना नहीं चाहेंगे जो कि दिखने में चीप और हो सकता है बीच में रुक जाए। ऐसी सिचुएशन में क्या आप ये नहीं चाहेंगे कि एक ऐसा पेन यूज़ कर सके जो आपकी पर्सनालिटी को दिखाए? जिस तरह आप डायनेमिक, कॉन्फिडेंट एंड ट्रस्टवर्दी है, उसी तरह ये पेन भी आपकी तरह शाइनी, कॉन्फिडेंट एंड ट्रस्टवर्दी हो। तो अब आप समझ गए होंगे कि किस तरह हमने अपने कंज्यूमर के नंबर वन गोल को सबसे पहले जाना, और ये जाना हमने क्वेश्चनिंग की टेक्निक से। जब एक बार हमें कंज्यूमर का अल्टीमेट गोल पता चल गया, सेकंड स्टेप है उस गोल को आपके प्रोडक्ट या सर्विस के साथ लिंक करना। और जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा कि अगर किसी इंसान का अल्टीमेट गोल करियर में सक्सेसफुल होना है, करियर में आगे बढ़ना है, ऐसे में वो ये नहीं चाहेगा कि कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस उसके इस गोल में रोड ब्लॉक बने, बल्कि वो ये चाहेगा कि उसकी पूरी पर्सनालिटी, उसकी पूरी एसेसरीज आपस में अलाइंड हो। ऐसे में जब पेन वो यूज़ करता है डे टू डे बेसिस में इतने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को साइन करने के लिए, उसका ट्रस्टवर्दी होना और उसकी तरह ही कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पे काम आएगा आपका स्टोरी टेलिंग। आप बता सकते हैं कि किस तरह पीछे आप किसी ऐसे कस्टमर से मिले जो कि सिमिलर सिचुएशन में था और ये पेन जो आपने उसको Sell किया, किस तरह से उसने उसकी लाइफ चेंज करी। यकीन मानिए, एक बार आप कस्टमर की इमोशन को ढंग से पहचान गए और आपने अपना ट्रस्ट बिल्ड कर दिया, उसके बाद ये जो स्टोरी आप अपनी Sell करेंगे, that will be a cherry on the top of the cake. Finally हम उस स्टेज पे आते हैं जहां पे हमारा डिसीजन मेकिंग होगा। आपको ये जानना ज़रूरी है कि जिस कस्टमर को आप ये पेन Sell करना चाहते हैं, क्या उसके पास रिक्वायर्ड मनी है। दोस्तों, इस केस में ये पेन लगभग पाँच सौ रुपये का है और अगर आप किसी ऐसे कस्टमर को ये Sell कर रहे हैं जो कि कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करता हो, तो लगभग ये उम्मीद की जा सकती है कि उसके पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ होंगे। हो सकता है कि वो उसकी प्रायोरिटी लिस्ट में ना हो, तो आप उसको याद दिला सकते हैं कि किस तरह ये पेन उसके अल्टीमेट गोल में उसको इंपॉर्टेंस देने वाला है और उसको सपोर्ट करने वाला है। ऐसे में five hundred rupees will not be a big challenge. कुछ और कंस्ट्रेंट्स भी हो सकते हैं, जैसे कि पेन का कलर या पेन की डिज़ाइन उसको पसंद ना आए। ऐसे में आप ये कोशिश कर सकते हैं कि अगर आपके पास और सैम्पल्स हैं और डिज़ाइन सैम्पल्स हैं, वो आप उन पे, उस कस्टमर को Sell कर सकते हैं। अगर कस्टमर के पास अभी टाइम नहीं है इस डिस्कशन के लिए आगे कंटिन्यू करने के लिए, तो पोलाइटली उनसे ये बात कर सकते हैं कि sir, can I have your number and comfortable time when I can contact you again for this discussion.
यकीन मानिए, ये सब जो आपने अभी तक कस्टमर के साथ अपना ट्रस्ट और रपो बिल्ड करा है, इसके बाद कस्टमर आपके साथ में फ्यूचरिस्टिक डिस्कशन करने के लिए घबराएगा नहीं। तो फाइनली आइए जानते हैं कि हमने इस पूरे वीडियो में सीखा क्या। सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको ये बोलूँगा, listening. Listening is the key here. अपने कस्टमर के साथ क्वेश्चंस करिए और समझिए उनकी डे टू डे लाइफ के बारे में, उनके अल्टीमेट गोल्स के बारे में। डिज़ायर क्रिएट करिए। डिज़ायर के बेस पे डिमांड क्रिएट होगी और एक बार जब डिमांड क्रिएट हो गई तब आप इस कस्टमर, इस प्रोडक्ट की फीचर्स को Sell कर सकते हैं to support the ultimate goal of your customer. कोई रेस्ट्रिक्शंस, कोई रोड ब्लॉक्स या कोई रिस्क अगर आते हैं, उसको मिटिगेट करना अपने आप में एक आर्ट है और ये भी आप सीख सकते हैं। आने वाले वीडियोस में हम रिस्क मिटिगेशंस के बारे में भी बात करेंगे या फिर कस्टमर ऑब्जेक्शन हैंडलिंग के बारे में। मगर आज के लिए ये जान लेते हैं कि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को, चाहे वो पेन हो, चाहे वो, तो दोस्तों आइए क्विकली रिकैप करते हैं कि इस वीडियो में हमने सीखा क्या। हमने सीखा कि आप किसी भी चीज़ को जब Sell करते हैं, चाहे वो पेन हो चाहे एरोप्लेन, तो उसके लिए क्वेश्चनिंग और अपने कस्टमर के अल्टीमेट गोल को समझना बहुत ज़रूरी है। अपने कस्टमर के अल्टीमेट गोल को जब आप एक बार समझ जाते हैं, उसको अपने प्रोडक्ट और सर्विस के साथ लिंक करिए। बताइए किस तरह आपकी प्रोडक्ट और आपकी सर्विस उस कस्टमर के अल्टीमेट गोल को मीट करती हैं और सपोर्ट करेंगी उसको सक्सेसफुली मीट करने के लिए। डिमांड क्रिएट होने पे आप आउटलाइन कर सकते हैं अपने डिस्कशन को, आगे लेके जा सकते हैं in terms of closing the deal. अगर इसके बीच में कोई रिस्क या कोई ऑब्जेक्शंस आती हैं, उसको भी हैंडल किया जा सकता है। आने वाले वीडियोस में हम ऑब्जेक्शन हैंडलिंग स्किल के बारे में डिटेल से समझेंगे, मगर I am sure कि आज इस वीडियो में आप लगभग ये समझ चुके हैं कि किसी कस्टमर को जब आप कोई चीज़ Sell करते हैं, it's not about pushing the product और service to him, it's about consulting with him. आपको एज अ कंसल्टेंट काम करना है, ना ही कि एज अ सेलर। कंसल्टेंट की तरह उनसे मिलिए और उनको अपना ट्रस्ट बिल्ड करने दीजिए। एक बार जब ट्रस्ट बिल्ड हो जाए तब आप अपने प्रोडक्ट और सर्विस की फीचर्स बता सकते हैं कि वो कैसे कस्टमर के अल्टीमेट गोल को मीट करने में सपोर्ट करेंगी। एंड ऑफ द डे अगर ये डिस्कशन सक्सेसफुल नहीं भी होता, then there is no harm to take it as a learning lesson and move ahead. This is a life, this is a learning which never stops. Stay ahead with this in all our video. Support करिए इस चैनल को ग्रो करने के लिए और अपना प्यार इस तरह से बनाए रखें। मैं हूं सुरेंद्र कौशल और एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए। Thank you.